Hello everyone, welcome back to our channel. आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे 10 अक्टूबर से रिलेटेड Current Affair के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया जाएगा डिटेल में, तो वीडियो के साथ लास्ट तक ज़रूर बने रहें और वीडियो आपको अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस ये हर वर्ष 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। पहली बार इस दिवस को कब सेलिब्रेट किया गया था ये भी पता होना चाहिए, तो चलिए देखते हैं डिटेल में इस क्वेश्चन को। इस दिवस को विश्व मानसिक स्वास्थ्य महासंघ द्वारा प्रारंभ किया गया था और सर्वप्रथम इसे 1992 में सेलिब्रेट किया गया था। ईयर याद रखना है आपने। और इसे कौन सेलिब्रेट करता है, किसने सेलिब्रेट करना इसे शुरू किया था, उस संघ का नाम भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन रिलेटेड है इंपॉर्टेंट डे से, तो अभी तक जो भी अक्टूबर मंथ में इंपॉर्टेंट डे हुए हैं उन्हें डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट अक्टूबर को विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी दिवस, ये दोनों दिवस सेलिब्रेट किए जाते हैं फर्स्ट अक्टूबर को। सेकेंड अक्टूबर को तीन दिवस जो हैं वो सेलिब्रेट किए जाते हैं, गांधी जयंती, लाल बहादुर शास्त्री जयंती और अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। लाल बहादुर शास्त्री हमारे देश के कौन से नंबर के प्रधानमंत्री थे, ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। थर्ड अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है जर्मन एकता दिवस। फोर अक्टूबर को विश्व पशु दिवस। फाइव अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस, याद रखिएगा फाइव अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस है, जबकि राष्ट्रीय शिक्षक दिवस जो है वो फाइव सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। सेवन अक्टूबर को विश्व कपास दिवस, आठ अक्टूबर को सेलिब्रेट किया भारतीय वायुसेना दिवस और नाइन अक्टूबर को हमने सेलिब्रेट किया है, यहाँ पे मिस्टेक हो गई है, नाइन अक्टूबर को सेलिब्रेट किया है विश्व डाक दिवस, इसे ठीक कर लीजिएगा। और टेन अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी अंद्रेस इनिएस्ता ने संन्यास लेने की घोषणा की है? अंद्रेस इनिएस्ता ये स्पेन के फुटबॉल खिलाड़ी हैं और हाल ही में इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, जिसे शॉर्ट में बीसीसीआई कहा जाता है, ने भ्रष्टाचार रोधी इकाई के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया है? भ्रष्टाचार रोधी इकाई के प्रमुख नियुक्त किए गए हैं शरद कुमार। ए ऑप्शन सही आंसर है। इन्होंने के के मिश्रा की जगह ली है। पहले के के मिश्रा जो हैं वो भ्रष्टाचार रोधी इकाई के प्रमुख थे। एस पी धारकर की बात करें तो एस पी धारकर जो हैं हाल ही में वायुसेना उप प्रमुख नियुक्त हुए हैं। अवीर जैन, अवीर जैन को आरबीआई के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट हैं सारे अपॉइंटमेंट्स, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केस सैयद को किस देश का दूसरी बार राष्ट्रपति चुना गया है? केस सैयद ये ट्यूनीशिया के दूसरी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं। ए ऑप्शन सही आंसर है। केस सैयद को 80.7 प्रतिशत मतदान हासिल हुए हैं। ट्यूनीशिया की बात करें तो ये अफ्रीकी कंट्री है एक और ये 1956 में फ्रांस से आज़ाद हुई थी। ट्यूनीशिया की राजधानी है ट्यूनीस और मुद्रा है यहाँ की दिनार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथी आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2024 में मेडल टैली में भारत का कौन सा स्थान रहा है? मेडल टैली की बात करें तो भारत पहले स्थान पर है। भारत ने टोटल 24 मेडल जीते हैं और 24 मेडल्स के साथ भारत जो है इस विश्व चैंपियनशिप में पहले स्थान पर है। चलिए डिटेल में इस क्वेश्चन के बारे में देखते हैं। भारत ने कुल 24 मेडल जीते हैं, जिनमें से गोल्ड मेडल है 13, तीन सिल्वर मेडल हैं और आठ जो हैं वो ब्रोंज मेडल भारत के द्वारा जीते गए हैं। इटली जो है वो 13 मेडल्स के साथ दूसरे नंबर पे और नॉर्वे 10 मेडल के साथ तीसरे नंबर पे है। ये चैंपियनशिप 26 सितंबर से 7 अक्टूबर तक आयोजित हुई और कहाँ पे इसका आयोजन किया गया? पेरू की राजधानी लीमा में इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट देखिए, नशीली दवाओं की तस्करी से निपटने के लिए किस राज्य सरकार ने संकल्प पहल शुरू की है? संकल्प पहल ये शुरू की गई है हिमाचल सरकार द्वारा। सी ऑप्शन सही उत्तर है। नशीली दवाओं की तस्करी से निपटा जा सके इसीलिए इस पहल की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है 8 अक्टूबर 2024 को वायुसेना के बानवे स्थापना दिवस पर किस शहर में वायुसेना दिवस समारोह आयोजित किया गया? 8 अक्टूबर को वायुसेना दिवस मनाया गया। भारतीय वायुसेना दिवस, ये भारतीय वायुसेना का बानवा स्थापना दिवस था और ये आयोजन जो है वो किया गया तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में। डी ऑप्शन सही उत्तर है। वायुसेना के प्रमुख हैं अमरप्रीत सिंह और उप प्रमुख की हाल ही में नियुक्ति हुई है, तो एसपी धारकर जो हैं वो वायुसेना के उप प्रमुख हैं। भारतीय वायुसेना की स्थापना जो है 8 अक्टूबर 1932 में हुई थी और अंग्रेजों द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। 2024 की वायुसेना दिवस का विषय है भारतीय वायुसेना सक्षम सशक्त आत्मनिर्भर। विषय भी आपको याद रखना है। 2022 में इस समारोह का आयोजन चंडीगढ़ एयरवेस में किया गया था, जबकि 2023 में प्रयागराज एयरवेस, प्रयागराज कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। तो प्रीवियस ईयर्स के समारोह कहाँ पे आयोजित किए गए थे, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कभी पूछा जा सकता है। तो आपको करंट ईयर के साथ साथ प्रीवियस टू ईयर के भी आयोजन याद रखने हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें। Thanks for watching.